हेलो गाइज एन वेल्कम तू माई चैनल फैंटेसिटीम और इस जीडियो में हम लोग डिसकस करने वाले हैं पाकिस्तान विसेस साथ आफ्रिका के ओमेंस के बीच में जो फिफ्ट फॉर्थ ओडी टीट्वेंटी मैच होने वाला है इसी मैच के बारे में इस मैच की हम लोग डीपली एनलाइज करने वाले हैं और मैं आपको बहुत सारी टीफ एंटिरिक्स बताने वाला हूं जिससे आप इस मैच पर बहुत हासानी से विन कर सकते हो तो दोनों जो अभी तक मैच हो चुकी है उस मैच की अगर हम लोग रिजाल्ट देखे तो पहला टीट्वेंटी मै मैच जो है यहाँ पर पाकिस्तान ने जीता था दूर्सा टीट्वेंटी मैच जो है यहाँ पर साउथ आपरिका ने जीता है और तीससा टीट्वेंटी मैच फिर से पाकिस्तान ने जीता था तो अभी तक पाकिस्तान के फेवर में जो है टू-1 सीरीज अभी चल रहा है और यह मैंच जो है साथ अफरीका के लिए बहुत इंपोर्टन है अगर यह मैंच पाकिस्तान उमें अगर जीत गई तो वह सीरीज भी जीत जाएंगी तो साथ अफरीका की जो है टीम जो है बिल्कुल अपनी 100% कोशिस करें कि मैच को जीतने के लिए तो सबसे पहले हम लोग चाहिए या नहीं तो 92% लोगों ने जो है जिस कहा था इसलिए मैं वीडियो बना रहा हूं तो नीचे डिस्क्रिप्शन पर लिंक है टेलिग्राम जोइन करने के लिए तो बहुत ही नया चैनल है मैंने दो दिन दिन पहले ही बनाया है तो आप चाहें तो यहाँ पर जोइन प्लिंग 11 आएगा तो वहाँ पर भी मैं यहाँ पर जो है आपके लिए टीम अपडेट कर दूंगा जिस टीम से मैं खेनने वाला हूं तो बात कर लेते हैं विकेट की पर सेशन से तो यहाँ पर पाकिस्तान के लिए विकेट कीपिंग करेंगे सिद्रा नवाज वहीं पर ब है वहीं पर बोलर्स कि बात करें तो यहाँ पर रियाज नजरासंदू और यहाँ पर सांपिम जो है बोलिंग करेंगे जाफ्ता जैए आ सो यह पो करेंगे लैजी चैंडाांकर यहाँ पर यह बहुतन से और यहाँ झालोन चून लिज और यहां पर नाइदी दी क्लाउ owners मो मौका मिला था रेरो ने बहुत ही अच्छा फोर्म किया था साथ ही साथ यहां पर आप देख सकते हो एम क्याफ को लास्ट मैच पर ड्रॉप किया था और सायद इस मैच पर उसे मौका मिल सकता है किसकी जगह के लाएंगे यह थोरी बहुत जोए डिवेटीबल चीज होगी पर आप तूमी को जो भी सायद है इनको जो खिला भी सकते हैं अब बात कर लेते हैं आपको तो प्लिंग 11 पता चली जाएगा इससे पहले अगर आप ड्रीम 11 खेलते हो तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा आप MPL हाला पिले और माइटीम 11 जरूर खेलिए सब में आपको फिर सब्सक्राइब कर सकते हो बात कर लेते हैं पाकिस्तान भी से साउथ आफ्रीका की जो टीम होने वाली है इसी मैच के बारे में तो सबसे पहले स्टाट करते हैं विकेट की पर सेशन पर तो विकेट की पर पर आपके बास जो आफसन है दोनों ही कुछ खास इंपैक्ट पॉइंट ही जो है अभी तक यहां पर दिया हुआ है तो कोई एक्सफेक्टर नहीं है यहां पर आप जीसे चाहे चूस कर सकते हो और अगर आपको पॉइंट की तकलिफ हो रही है तो आप जाफ्रा के साथ जा सकते हो आधरवाइस दोनों ही जो बहुत नीचे बैटिंग कर बैट्समन की बात करें आप जाफिरा कान ओपनिंग करते हैं और सफ़शापीकर के लिए लाइस दीली ओपनिंग करते हैं दोनों यह बहुत यह बैट्समन है तो आप दूनों को आपने टीम में रख सकते हो वही बैट्समनला मानूप बहुत यह बहुत ही अच्छे फॉरम जो है आज इनको जो है डॉप करने के चंद से बहुत ही ज्यादा है क्योंकि इन्होंने तीन मैच पर कुछ खासा चाप नहीं किया हुआ है वहीं पर मैग्डू प्रेस ने पहले मैच में अच्छा किया थे लेकिन उसके बाद इनको जो है लास्ट दो मैच इस पर कोई भी मौ नर पर नीदादार और यहां होई को लिए हुआ है आप चाहिए तो यहां पर ही अगर खेलता है तो आप ले यहां पर नागाज नहीं को वारे में तो कैप्टेन मैंने यहाँ पर यह बनाया हुआ है आप इसे तभी कैप्टेन बनाई है अगर साउथ अप्रिक पहले बैटिंग करती है वह इंपर नीदादार भी बहुत अच्छे ऑल लाउंडर है बैटिंग भी कर सकते हैं बोलिंग भी कर सकते हैं यह दोनों की ख चला है तो चैनल को सब्सक्राइब जरू करना और आप चाहिए तो मेरे ट्रेलेगराम चैनल को जोइन कर सकते हो टॉस के बाद मैं यहाँ पर टीम अपडेट कर दूंगा और वीडियो को लाइक करके जाना और मिलते हैं अगले वीडियो में